नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं Rakesh Pathak Shivani astro channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने आपको शुरू की थी श्रृंखला एक कि कुंडली देखते वक्त क्या क्या ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि कुंडली हमारे पास क्लाइंट लेके आता है और हमें उसकी प्रेडिक्शन करनी है, तो कैसे प्रेडिक्शन करनी है या क्या चीज हम देखें जिससे हमको मालूम चले कि इसका अर्थ क्या निकल रहा है या इसकी प्रेडिक्शन क्या हो सकती। तो मैं पिछली वीडियो में मैंने कुछ पॉइंट्स आपको बताए थे, इस वीडियो में भी मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताता हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं और आपको कुंडली में, कोई भी कुंडली आपके पास आए तो आपको कुंडली में ध्यान रखना। जैसे छठे भाव का पॉइंट होता है, छठा भाव बहुत इंपॉर्टेंट भाव होता है। छठे भाव से हम लोग देखते हैं रोग, ऋण और शत्रु। यदि इसको समझना हो तो हमको छठे भाव देखना पड़ेगा। अगर हम रोग के बारे में जानना चाहते हैं, ऋण के बारे में जानना चाहते हैं, शत्रु के बारे में जानना चाहते हैं, तो हमको छठा भाव देखना पड़ेगा। और छठे से छठा भी, क्योंकि भावात भवम का ये सिद्धांत है कि जो भाव आप देखें उससे उतने ही भाव आप आगे जाएं तो आपको अच्छे परिणाम मिले। तो अगर आपने छठा भाव देखना है तो छठे से छठा भाव भी आप देखेंगे, यानी ग्यारहवां भाव भी आप देखेंगे, उससे भी आपको रोग, ऋण, शत्रु को समझने में आसानी। बुध से छठा देखेंगे। अब ये क्यों बुध से छठा देखेंगे रोग, ऋण, शत्रु समझने के लिए? देखिए, बुध काल पुरुषी कुंडली में छठे भाव का स्वामी होता है, वहां पे उसकी मूल त्रिकोण राशि है छठे छह नंबर। तो बुध से भी छठा भाव जो कालपुरुषी कुंडली में जिस भाव का स्वामी है उससे भी उतना भाव आगे आप देख सकते हैं। हर तरह की चीज, जिस तरह से आप किसी भाव को लगन बना के देख सकते हैं, ऐसे ही आप काल पुरुषी कुंडली में जो स्वामी है उस भाव का, उसको लगन बना के भी आप दूसरी चीजें देख सकते हैं। तो बुध से छठा भाव भी आपको देखना है, तब आपको मालूम पड़ेगा कि रोग, ऋण और शत्रु की स्थिति आपकी लाइफ में कैसी है, बीमारी कौन सी हो। अब कुंडली आपके पास आ गई, आप देख रहे हैं कि बीमारी कौन सी हो सकती है, कैसे मालूम चले? तो वहां पर क्या करना है आपको, देखें राशि कौन सी, वहां स्थित ग्रह कौन से हैं छठे भाव, वहां दृष्टि डालने वाले ग्रह कौन से हैं, उनके अनुसार रोग होगा या उनके अनुसार बीमारी। आपको यही चेक करना है कि छठे भाव में राशि कौन सी है, वहां ग्रह कौन से स्थित हैं, वहां दृष्टि देने वाले ग्रह कौन से हैं, उन ग्रहों के अनुसार ही आपको रोग होता है। अगर गुरु छठे भाव में हो तो पेट से संबंधित रोग होंगे, बुध छठे भाव में हो तो स्किन से संबंधित, त्वचा से संबंधित रोग होंगे, शुक्र छठे भाव में हो तो गुप्त रोग हो सकते हैं, वीर्य से संबंधित रोग हो सकते हैं, क्योंकि शुक्र वीर्य का कारक है। शनि छठे भाव में हो तो नर्वस सिस्टम से संबंधित रोग हो सकते हैं। अब ऐसा भी हो सकता है कि छठे भाव में ना तो कोई ग्रह हो ना कोई ग्रह देखता हो, तब क्या हो? तब उस केस में छठे भाव का जो स्वामी होता है या उसके साथ बैठे ग्रह के अनुसार रोग होता है। या तो छठे भाव का स्वामी ले लीजिए या उसके साथ बैठा ग्रह ले लीजिए, उसके अनुसार आपको रोग हो। तो ये छठा भाव भी हमको कुंडली जब हमारे पास आए तो देखना बहुत आवश्यक है कि छठे भाव में कौन से ग्रह बैठे हैं, कौन से ग्रह देख रहे हैं और कौन उसका स्वामी है, ताकि आपको मालूम चले कि किस तरह का रोग इंसान को या जातक को हो सकता। अब छठा भाव आपका लोन का भाव भी है, छठा भाव ही चल रहा है हमारा कि लोन मिलेगा या नहीं, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। बहुत से लोग आपके सामने आते हैं आके आपसे पूछते हैं कि साहब मैं लोन लेना चाहता हूं तो मुझे लोन मिल जाएगा या नहीं मिल जाएगा सफलता से, तो ये देखना है तो ये कहाँ से, तो इसके लिए आपको छठा भाव और धन भाव दशा में सक्रिय होना चाहिए तो आपका लोन, छठा भाव आपका ऋण का भाव है, डेप्ट का भाव है, तो लोन लेने का भाव भी है। लेकिन लोन मिलेगा या नहीं मिलेगा ये डिपेंड करता है कि अगर आपका धन भाव भी सक्रिय, अगर धन भाव भी दशा में सक्रिय है, धन भाव के स्वामी या धन भाव में बैठे ग्रह या धन भाव को देखने वाले ग्रह की दशा है और छठे भाव के स्वामी छठे भाव में बैठे ग्रह या छठे भाव को देखने वाले ग्रहों की दशा है, तो निश्चित रूप से आपको लोन मिलेगा। अब आपने ये तो बता दिया उसको लोन क्यों लेना है, मतलब लोन मिल जाएगा आपको, लेकिन लोन लेना क्यों है उसको, ये भी आप थोड़ा देख लीजिए, नजर डाल लीजिए अपने आप ही बिना उसके बताए। आप बता सकते हैं कि भाई लोन क्यों लेना चाहते हो तुम। इसका फैसला जो होता है वो छठे भाव के स्वामी के साथ बैठे ग्रह या उसको दृष्टि देने वाले ग्रह के अनुसार होता है। छठे भाव के स्वामी के साथ कौन सा ग्रह बैठा है या कौन सा ग्रह उसको दृष्टि दे रहा है, इसके अनुसार होता है। उदाहरण के लिए ट्वेल्थ में बैठे ग्रह छठे को देख रहे हैं और दशा है, ट्वेल्थ भाव में बैठे ग्रह छठे भाव को देख रहे हैं और दशा है, तो छठा भाव एक्टिव हुआ तो हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर के लिए लोन लेंगे। यही दशम में बैठे कोई ग्रह छठे भाव को देख रहे हैं तो कार्य बढ़ाने के लिए लोन, अपने वर्क में विकास करने के लिए लोन लेंगे। आप कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उसको बढ़ाने के लिए, तो ये भी बड़ा सिंपल है कि लोन तो आप लेना चाहते हैं, लेकिन आप ये देखिए कौन से भाव में बैठे ग्रह छठे भाव को देख रहे हैं। बारहवें भाव में बैठे ग्रह छठे भाव को देख रहे हैं तो हॉस्पिटल एक्सपेंडिचर के लिए, दसवें भाव में बैठे ग्रह छठे भाव को देख रहे हैं तो कर्म के लिए लोन लेना चाहते हैं, कर्म विकास के लिए लोन आप लेना चाहते हैं, तो ये भी आपको देखना जरूरी है। छठे भाव में, छठा भाव ही चल रहा है आपके लिए इंपॉर्टेंट, छठा भाव जहां नजर रखना है। छठे भाव में मंगल अगर आपकी कुंडली में बैठा है तो ऐसे में शत्रु बहुत हो, शनि हो तो शत्रु हमेशा प्रश्न करते हैं, मतलब बहुत पीछे पड़े रहते हैं, तरह तरह की बातें करते हैं। छठे में अधिक ग्रह हो, दो या दो से अधिक ग्रह हो, दो से अधिक ग्रह हो छठे भाव में, तो ऐसा आदमी कभी रोग से पीड़ित होता है, कभी लोन से पीड़ित होता है, कभी वो लोन लिए हुए रहता है, कभी उसे रोग होते रहते हैं, तो ये प्रॉब्लम भी उसको रहती है। छठे भाव में दो से अधिक ग्रह अगर आप बैठे हुए हैं तो किसी भाव में, क्योंकि जितने ज्यादा ग्रह बैठे होंगे उस भाव में उतनी ग्रह की दशा आएगी तो उसमें उतनी चीजें घटित होंगी। तो छठे भाव में बैठे ग्रहों की दशा आएगी तो छठे भाव में बैठे ग्रहों की जो चीजें हैं, कारकत्व हैं, वो घटित होंगे। अब छठे को कंपटीशन का भाव भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि तीसरा भाव परिश्रम का भाव होता है, हार्ड वर्क का भाव होता है, और यह भाव तीसरे से चौथा है, यानी हार्ड वर्क के सुख का भाव होता है। तो छठा भाव कंपटीशन का भाव भी है, इसलिए कंपटीशन के बारे में भी अगर आप देखना चाहते हैं कि कंपटीशन में सक्सेस मिलेगी या नहीं मिलेगी, तो भी आपको छठा भाव ही देखना आवश्यक है, क्योंकि ये तीसरे का चौथा होता है, एफर्ट्स का सुख जिसे कहते हैं। आठवां भाव, आठवें भाव के बारे में ये भी आपको एक नजर डाल देना बहुत जरूरी है कुंडली देखते वक्त। आठवां भाव क्यों? क्योंकि ये सबसे खराब भाव है। कहते ये हैं कि छठा, आठवां, बारहवें भाव का स्वामी जिस भी भाव में जाए उस भाव की हानि हो, और इसी प्रकार से अष्टम भाव है, इसका स्वामी किसी भाव में जाए तो उस भाव की हानि होगी, या किसी भी भाव का स्वामी अष्टम भाव में आए तो उस भाव की हानि होगी। अष्टम स्थान में बैठे ग्रह या अष्टमेश की दशा अच्छी नहीं, ये आप ध्यान रखें। अष्टम भाव में कोई ग्रह बैठा है या अष्टमेश की दशा है तो वो कभी भी आपकी अच्छी नहीं जाए। तो ये पॉइंट भी आपको आठवें भाव को भी एक बार देख लेना चाहिए कि अष्टम स्थान में कौन सा ग्रह बैठा है और कहीं जो दशा चल रही है वो अष्टम स्थान में बैठे ग्रह की तो नहीं या अष्टमेश की तो। अगर ये है तो आप समझ सकते हैं कि ये व्यक्ति इस वक्त कलह और पीड़ा से और कष्टों से गुजर रहा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आठवां भाव पे भी नजर डाल लीजिए एक बार। अष्टम में बैठे ग्रह, ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि अष्टम में बैठे ग्रह या उनको देखने वाले ग्रह की दशा में चोट लगती है। अष्टम में अगर मंगल बैठा है तो मंगल की दशा में चोट लग सकती है, या उसको कोई ग्रह देख रहा है, शनि देख रहा है तो शनि की दशा में चोट लग सकती है। तो कहने का मतलब यह है कि आठवें भाव को, को यह भी देखना है कि आठवें भाव में कौन सा ग्रह बैठा है या कौन सा ग्रह देख रहा है, उस ग्रह की दशा में चोट भी लग सकती है। अष्टम भाव जो है वो दूसरे भाव का भोग स्थान है, दूसरे भाव से सातवां और सातवां स्थान हम भोग का स्थान कहते हैं। तो आठवां भाव दूसरे भाव का भोग का स्थान है, वो ये बताता है कि हम कैसे मृत्यु को प्राप्त होंगे। और अष्टम से अष्टम भाव तीसरा होता है जो मरने का कारण बनता, तीसरा भाव, क्योंकि वो आठवें से आठवां हो। अगर तीसरे भाव में चंद्रमा है तो जल से मृत्यु होती है, मंगल है तो ऊंचाई से मृत्यु। तो ये थी कुछ बातें जो कुंडली देखते वक्त हमको देखनी चाहिए। मैंने छठा और आठवां भाव आपको बताया। अब आगे भी इस तरीके से मैं बताऊंगा आपको कि कुंडली में क्या-क्या देखें जिससे आप काफी चीजें अपने आप समझ सकते हैं जातक के प्रश्न करने से पहले। धन्यवाद, जय श्री कृष्ण। और एक विशेष सूचना देना चाहेंगे कि हमारी एडवांस astrology क्लास स्टार्ट होने जा रही है। जो लोग भी इच्छुक है वो दिए गए नंबर पर संपर्क करके अपना नामांकन करा सकते हैं।